स्वागत है दोस्तों आपका मेरे YouTube channel tech study ITIपुर में। जैसा कि आप सब जानते हैं, मैं जब भी आता हूँ एक नई अपडेट के साथ आता हूँ। ऐसे ही कुछ खास अपडेट आज आप लोगों के लिए लाया हूँ। क्या अपडेट है, कैसी अपडेट है, उसके बारे में फुल डिस्कशन करेंगे। लेकिन उससे पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और बेल आइकन को हिट कर दीजिएगा ताकि ऐसी ढेर सारी अपडेट आप लोगों को मिलती रहे। क्या है, यूट्यूब कभी कभी नोटिफिकेशन देना भूल जाता है, तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं। वहाँ पर हम ऐसे ही नोटिफिकेशन अपडेट्स और पी डी एफ प्रोवाइड कराते रहते हैं। इसकी जो पी डी एफ है इस नोटिफिकेशन की, इसकी भी पीडीएफ मैं वहीं पे प्रोवाइड कराऊंगा। तो चलिए शुरू करते हैं इस नोटिफिकेशन की क्या क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है, क्या क्या एज क्राइटेरिया है, कौन कौन से ट्रेड एलिजिबल है, सबके बारे में फुल डिस्कशन करेंगे। कैसे कैसे फॉर्म अप्लाई करना है उसके बारे में भी डिस्कशन करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। तो यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे ये दीनदयाल पोर्ट अथॉरिटी से एक अप्रेंटिसशिप आई है, इसके बारे में हम डिस्कशन कर लेते हैं। यहाँ पे देख सकते हैं कि आपको क्या करना है। यहाँ पे देख पा रहे होंगे कि कौन कौन से ट्रेड के लिए कितनी कितनी वैकेंसी है। देख सकते हैं फिटर के लिए आप कैटेगरी वाइज भी देख सकते हैं। फिटर के लिए तीन वैकेंसी है, ड्राफ्टमैन सिविल के लिए दो वैकेंसी है, मैकेनिक डीजल के लिए तीन वैकेंसी है, इलेक्ट्रीशियन के लिए तीन वैकेंसी है। आप अपनी कैटेगरी वाइज भी देख सकते हैं। अगर मैं कैटेगरी वाइज बताऊंगा तो वीडियो काफ़ी लंबी हो जाएगी। और यहाँ पे क्या कह रखा है, कोपा यानी पासा दोनों के लिए दस वैकेंसी है। और उसके बाद यहाँ पे जो मतलब मांगा गया है आपका ITI होना चाहिए ट्रेड में। फिटर का है तो फिटर ट्रेड में होना चाहिए, ड्राफ्टमैन का है तो ड्राफ्टमैन ट्रेड में होना चाहिए, इलेक्ट्रीशियन का है तो इलेक्ट्रीशियन ट्रेड में होना चाहिए। सभी के लिए जो पर्टिकुलर ट्रेड है उनमें होना चाहिए। कोपा के लिए कोपा ट्रेड में होना चाहिए और पासा के लिए पासा ट्रेड में होना चाहिए। कोपा के लिए उन्होंने जो कहा है वो एस सी वी टी ट्रेड के लिए कहा है और पासा के लिए एन सी वी टी ट्रेड मांगा है। और यहाँ पर क्या कह रहा है, और जो फिटर वगैरह सभी ट्रेड के लिए N C V T S C V T दोनों चलेगी, लेकिन कोपा के लिए एस सी वी टी और पासा के लिए एन सी वी टी। और इनका जो स्टाइपेंड होने वाला है वो सतहत्तर सौ रुपये होने वाला है पर मंथ। आपकी ट्रेनिंग ड्यूरेशन एक साल की होगी। उसके बाद हम देखते हैं नीचे और कौन कौन से लोग एलिजिबल हैं। यहाँ पे देख पा रहे होंगे स्टेनोग्राफर के इंग्लिश के लिए पाँच वैकेंसी है, वेल्डर गैस इलेक्ट्रिक के लिए एक वैकेंसी है, दोनों के लिए ITI मांगा है, N C V T S C V T दोनों साल के लिए। और एक साल की जो ट्रेड है उनके लिए क्या क्या रखा है, सतहत्तर सौ देंगे और जो दो साल की ट्रेड है उनके लिए आठ हज़ार पचास रुपये दिए जाएंगे। और यहाँ पे देख पा रहे होंगे यहाँ पे सेक्रेटरियल असिस्टेंट की दस वैकेंसी है, ग्रेजुएशन मांगा है बी ए बी एस सी, इनको नौ हज़ार रुपये दिए जाएंगे, कंप्लीट ग्रेजुएशन जो तीन साल का है। और उसके बाद यहाँ पे क्या कह रहे हैं कि जो टेक्निकल Diploma वाले हैं इनको क्या कह रहे हैं, मैकेनिकल इंजीनियरिंग के लिए आठ वैकेंसी है, इसमें Diploma मैकेनिकल इंजीनियरिंग में होना चाहिए, आठ हज़ार पर मंथ आपको दिया जाएगा। इलेक्ट्रिक के लिए आठ वैकेंसी है, इसमें भी इंजीनियर इलेक्ट्रिक में Diploma मांगा है। सिविल इंजीनियरिंग के लिए आठ वैकेंसी है, Diploma इंजीनियरिंग सिविल में। और इलेक्ट्रॉनिक या कंप्यूटर साइंस या इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के लिए चार वैकेंसी है, Diploma में होना चाहिए भी इलेक्ट्रॉनिक्स कंप्यूटर या IT में, और सभी के लिए आठ हज़ार रुपये पर मंथ आपको दिए जाएंगे।
जैसे हम स्क्रॉल डाउन करते हुए नीचे आएंगे, यहाँ पे देख पा रहे होंगे डिग्री के लिए दिया गया, डिग्री इंजीनियरिंग के लिए, मैकेनिकल इंजीनियरिंग के लिए आठ वैकेंसी है। इसमें क्या क्या है, डिग्री होनी चाहिए इंजीनियरिंग की मैकेनिकल की। और उसके बाद इलेक्ट्रिक इंजीनियरिंग की आठ वैकेंसी है और इसमें इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग की डिग्री होनी चाहिए। सिविल इंजीनियरिंग की आठ वैकेंसी है, इसमें भी वही डिग्री मांगा हुआ है, डिग्री इंजीनियरिंग मतलब बी ए बी टेक होना चाहिए सिविल में। और इलेक्ट्रॉनिक या कंप्यूटर साइंस या इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के लिए चार वैकेंसी है। यहाँ पे देख पा रहे हैं डिग्री इंजीनियरिंग होनी चाहिए आपके पास इलेक्ट्रॉनिक्स, कंप्यूटर या IT में, सभी के लिए नौ हज़ार पर मंथ आपको स्टाइपेंड दिया जाएगा। उसके बाद जो नॉन इंजीनियरिंग है, जो ग्रेजुएट हैं जनरल स्ट्रीम में, उनके लिए पंद्रह वैकेंसी है। आप अपनी कैटेगरी वाइज देख सकते हैं। ग्रेजुएशन किया हो आपने डिग्री में B S C, B com, B B A, B A, B S C, इनको नौ हज़ार मंथ, नौ हज़ार पर मंथ प्रोवाइड किया जाएगा। और यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे, जैसे हम स्क्रॉल डाउन करते हुए नीचे चलेंगे तो यहाँ पे क्या हुआ है कि, कि लिखा गया है कि जो सीरियल नंबर आठ है उसके लिए पंद्रह महीने का ट्रेनिंग होगा, बाकी सभी के लिए एक महीने का ट्रेनिंग कराया जाएगा। तो सीरियल नंबर आठ देख लेते हैं हम। यहाँ पे देख पा रहे होंगे सेक्रेटरी असिस्टेंट की पंद्रह महीने की ट्रेनिंग कराई जाएगी। तो यहाँ पे देख पा रहे होंगे एज का क्राइटेरिया क्या क्या है। एज के क्राइटेरिया में जो अट्ठारह से मतलब अट्ठाईस साल तक एज का क्राइटेरिया काउंट कहाँ से किया जाएगा, इकतीस जनवरी से, इकतीस जनवरी दो हज़ार तेईस से एज काउंट किया जाएगा। अट्ठाईस साल जनरल की एज होनी चाहिए। एस सी एस टी को जो है ओ बी सी को तीन साल की, P W S C S T को पाँच साल की छूट दी जाएगी। और यहाँ पे आगे हम बढ़ते हैं, यहाँ पे क्या कहा गया है, यहाँ पे देख पा रहे होंगे कहा गया है कि जो ITI है वो N C V T S C S T दोनों से होना चाहिए, मतलब दोनों को प्राथमिकता देंगे यहाँ पे। और उसके बाद यहाँ पे ग्रेजुएशन की बात की गई है, यहाँ पे इंजीनियरिंग की बात की गई है। जैसे ही हम आगे बढ़ते हैं, यहाँ पे कहा गया कि आज कैंडिडेट जो है वो अपना वैलिड ईमेल आईडी देंगे। और उसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं सिलेक्शन का क्राइटेरिया क्या होगा। यहाँ पे आपको मेरिट के बेस पे सिलेक्शन दिया जाएगा। और उसके बाद जो मतलब हाई स्कूल है मतलब 10th और ITI के बेस पे आपका सिलेक्शन दिया जाएगा। तो वहाँ से आपको जो है ईमेल आईडी आपकी जो वेरी मतलब वो है ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर पे मैसेज भेजा जाएगा, उसी के माध्यम से आप डीवी करा पाएंगे। तो डीवी कराने के लिए कौन कौन से डॉक्यूमेंट होने चाहिए, पासपोर्ट साइज़ की फ़ोटो होनी चाहिए, आधार कार्ड होना चाहिए, ITI, ग्रेजुएशन, Diploma सभी कैंडिडेट के लिए। और आपके पास 10th की सर्टिफिकेट होना चाहिए, स्कूल लिविंग अगर आपने स्कूल छोड़ा है तो उसका सर्टिफिकेट होना चाहिए, और ITI की जो है ITI की सर्टिफिकेट और मार्कशीट होनी चाहिए। अगर जो Diploma वाले Diploma, इंजीनियरिंग वाले इंजीनियरिंग का सर्टिफिकेट होना चाहिए, सर्टिफिकेट अगर पीडब्ल्यूडी है तो उसका सर्टिफिकेट होना चाहिए, और एक्स सर्विस मैन है तो उसका सर्टिफिकेट होना चाहिए। आधार बैंक से लिंक, स्टेट बैंक का खाता होना चाहिए आपके पास, आधार से लिंक होना चाहिए स्टेट बैंक का, और बैंक का नहीं चलेगा। यहाँ पे देख पा रहे हो लीव की बात की गई है, कैजुअल लीव आपको बारह दिन, बारह मिलेगा, बारह दिन मिलेगा साल भर में, और मेडिकल लीव पंद्रह लीव मिलेगा आपको साल भर में। यहाँ पे जो डायरी दी होगी आपको, जो जो काम दिए जाएंगे, जो आप काम कर रहे हैं वो एक डायरी में आप नोट करके रिकॉर्ड के तौर पर रखेंगे। यहाँ पे हम बात करेंगे एप्लीकेशन प्रोसीजर की। तो एप्लीकेशन प्रोसीजर आपको कैसे कैसे हैंडल करना है, इसमें पहला है कि फॉर ट्रेड अप्रेंटिस जो ITI वाले हैं उनको क्या करना है, सबसे पहले अप्रेंटिस इंडिया पे रजिस्ट्रेशन करना है। रजिस्ट्रेशन करने के बाद अपने contact detail, education qualification, trade जो है ट्रेड के लिए और आधार वेरिफिकेशन सब जब करा लेंगे आप, रजिस्ट्रेशन कर लेंगे तो आप उसके बाद आप जो है फॉर्म अप्लाई करेंगे। फॉर्म कहाँ से अप्लाई करेंगे, उसके लिए इन्होंने कहा कि W W dot Deen Dayal अथॉरिटी जो ये वेबसाइट है, इसको ओपन करेंगे। ओपन करके वहाँ पे अपनी डॉक्यूमेंट फिल करेंगे। फिल करके आप वहाँ पे सबमिट कर देंगे। कब तक सबमिट करना है? बीस फरवरी से पहले पहले। और उसके बाद क्या किया गया अब इसमें जैसे हम स्क्रॉल डाउन करते हुए आगे बढ़ेंगे, Diploma कैंडिडेट के लिए भी ये कहा गया है। ये कहा गया है कि सबसे पहले आप लोग M H R D portal पर अपना RIGISTRATION करेंगे, हंड्रेड परसेंट RIGISTRATION करेंगे, ITI वाले भी हंड्रेड परसेंट RIGISTRATION करेंगे। और उसके बाद आप यहाँ पे सेकंड स्टेप में ये लिंक दिया हुआ है, इस लिंक को ओपन करेंगे। ओपन करके अपने सभी आ, मतलब फिल करेंगे, जो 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 मांगा गया है, नेम, आधार नेम, वेरिफिकेशन, जो जो चीज़ें उन सबको फिल करने के बाद फिल करने के बाद आप यहाँ पे सबमिट कर देंगे। कब तक सबमिट करना? बीस फरवरी दो हज़ार तेईस से पहले पहले। तो आप लोग को जो फिर उसको जो नॉन इंजीनियरिंग उनके लिए भी यही कहा गया है, उनको फर्स्ट स्टेप में डायरेक्ट दीनदयाल में जाकर के, मतलब जो दीनदयाल वेबसाइट दी हुई है गवर्नमेंट डॉट इन, इसी पे डायरेक्ट आपको जो है वहाँ पे सबमिट करना होगा फिल करके। इसमें फर्स्ट स्टेप में कहीं RIGISTRATION नहीं करना है, जो नॉन इंजीनियरिंग के स्टूडेंट हैं उनके लिए ध्यान से सुने। तो एक छोटी सी नोटिफिकेशन थी। अब मैं आपको फॉर्म फिल करके दिखाऊंगा ITI वालों के लिए। सभी कैंडिडेट ध्यान से सुनेंगे क्या करना है आपको। मैं आपको ITI के RIGISTRATION का लिंक और जो Diploma B.Tech candidate है उनके RIGISTRATION का लिंक और फॉर्म के Apply का लिंक, चारों लिंक मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहां से आप चेकआउट कर सकते हैं। तो ITI वाले क्या करेंगे, सबसे पहले यहाँ पे कैंडिडेट लॉगिन रजिस्टर ऑप्शन पे आएंगे। जैसे ही आप कैंडिडेट लॉगिन RIGISTRATION ऑप्शन पे आते हैं, स्क्रॉल डाउन करते हुए नीचे आएंगे। अगर आपने RIGISTRATION किया है तो ठीक है, लॉगिन करेंगे आप, <clears throat> और नहीं किया है तो आप RIGISTRATION करके यहाँ पे अपना RIGISTRATION कर सकते हैं। जैसे RIGISTRATION करेंगे तो Apply जो आ, मतलब Apply कैसे करना है उसका भी लिंक मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। चलिए मैं वो वो ओपन करके आपको दिखा देता हूँ। तो यहाँ पे देख पा रहे होंगे जैसा तो दोस्तों यहाँ पे जैसा कि आप देख पा रहे होंगे कि मैंने ITI के Apply का जो फॉर्म का लिंक है उसको ओपन कर लिया। इस लिंक को मैं आपके वीडियो के डिस्क्रिप्शन अपने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। ITI वालों के लिए भी अलग से दूंगा RIGISTRATION और Apply link का, और B.Tech वालों के लिए, Diploma वालों के लिए भी अलग से RIGISTRATION और Apply का लिंक दूंगा। तो यहाँ पे देख पा रहे होंगे जैसे यहाँ पे इसको ओपन करेंगे, स्क्रॉल डाउन करते हुए नीचे आएंगे, यहाँ पे आपको अपना ट्रेड डालना है, यहाँ पे अपनी कैटेगरी डालनी है। यहाँ पे एक्स सर्विस मैन है तो येस कर दीजिएगा, अन्यथा नो कर दीजिएगा। फिजिकल हैंडीकैप है तो येस कर दीजिएगा, अन्यथा नो कर दीजिएगा। उसके बाद हम देखेंगे यहाँ पे आपने अगर ITI, BA, BSc जो भी कर रखा हो, यहाँ पे जितना आपका स्कोर बना हो उसको लिख दीजिएगा। और यहाँ पे आप अप्रेंटिस इंडिया पे जैसे ही आप RIGISTRATION करते हैं तो आपका जो है नंबर ए से शुरू होता है, RIGISTRATION नंबर ए से शुरू होगा, टेन डिजिट का होगा। जैसे मान लीजिए ए नौ सौ बीस चार सौ छप्पन ऐसे करके है तो उसको यहाँ पे डालना है, फिल करना है। और यहाँ पे ITI आपने एन सी वी टी से की है, एस सी वी टी से, उसको डाल दीजिएगा। यहाँ पे आपने कौन से सन में किया है ITI या ग्रेजुएशन, उसको डाल दीजिएगा। और यहाँ पे अगर आप अप्रेंटिस कर रहे हैं तो येस कर दीजिएगा, अन्यथा नो कर दीजिएगा। यहाँ पे अपनी डेट ऑफ बर्थ डाल दीजिएगा। और यहाँ पे आपको अपना आधार नंबर डालना है, यहाँ पे आपको अपनी मेल आईडी डालनी है। और यहाँ पे क्या कह रहा है कि नेम ऑफ एप्लीकेंट, मतलब जो आपने अप्रेंटिस पे अप्रेंटिस इंडिया पे रजिस्ट्रेशन किया है उसमें अपना जो नाम डाला है, जैसे कि नाम डाल दिया प्रकाश सिंह, आकाश दुबे, वहाँ पे डाला हुआ है तो वही डालिएगा। यहाँ पे आपके अपनी मोबाइल नंबर डाल के यहाँ आपको अपनी कॉन्टैक्ट एड्रेस, मतलब जो आपका एड्रेस हो, करस्पॉन्डिंग या परमानेंट जो भी एड्रेस हो, उसको यहाँ पे फिल करके यहाँ पे सबमिट कर दिया। बस इस छोटा सा प्रोसेस है, ऐसे करेंगे तो अप्लाई हो जाएगा। और Diploma वालों के लिए भी दिया गया है, उसको भी मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, वो वहाँ से चेकआउट कर सकते हैं। तो चलिए मैं फिल करके आपको दिखा देता हूँ, आपके सामने सबमिट करूँगा।
तो यहाँ पे देख सकते हैं जैसा कि मैंने सब कुछ फिल कर लिया है, मैंने अपनी कैटेगरी और वो डाल दिया, ट्रेड डाल दिया है। अब मैं स्क्रॉल डाउन करते हुए नीचे आऊँगा, वहाँ पे आपको सबमिट करके दिखा देता हूँ। तो यहाँ पे देख पा रहे होंगे कि जैसे मैंने अपने एड्रेस वगैरह सब चीज़ फिल कर दिया है। अब मैं यहाँ सबमिट वाले सेक्शन पे क्लिक करता हूँ। जैसे मैं सबमिट वाले सेक्शन पे क्लिक करूँगा तो वहाँ पे क्या आता है उसको मैं आपको दिखा देता हूँ। तो देखते हैं, मैं आपके सामने सबमिट पे क्लिक कर देता हूँ। ये मैंने सबमिट पे क्लिक कर दिया और आप देख रहे होंगे यहाँ पे क्या लिख कर आ रहा है कि thank you contacting us, we are touch to with shortly, मतलब कि आपको जो है जल्दी कांटेक्ट किया जाएगा शॉर्टली करके, <clears throat> मतलब कम से कम समय में आपको शॉर्ट कर, शॉर्ट लिस्ट करके आपसे हम कांटेक्ट करेंगे। तो यहाँ पे मैंने अपना फॉर्म फिल कर दिया। अगर आपको वीडियो समझ में आ रही है तो ठीक है, नहीं तो मैं कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा अगर आपको कोई दिक्कत आ रही है फॉर्म फिल करने में। तो वैसे तो मैंने सब चीज़ एकदम पर्टिकुलरली हर एक चीज़ तरीके से क्लियरिफाई किया है ताकि आपको कोई दिक्कत ना हो फॉर्म भरने में। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट के साथ। तब तक के लिए स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए, जय हिंद। और हाँ, वीडियो कैसी लगी जरूर बताइएगा कमेंट सेक्शन में। वीडियो को लाइक किए बगैर, चैनल को सब्सक्राइब किए बगैर मत जाइएगा। अगर आपका कोई दोस्त ITI अप्रेंटिस कर रहा हो तो उसको ये वीडियो ज़रूर शेयर कीजिए, क्योंकि ये वीडियो हो सकता है वो अप्रेंटिस के वेट कर रहा हो। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।